नमस्कार दोस्तों, IndianMoney.com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है Fayaz. जब हम लोग कॉलेज में होते हैं तो हम लोग बहुत सारी चीजों के लिए केयरफुल रहते हैं कि हम लोग कुछ गलतियां ना कर दें, चाहे वो असाइनमेंट सबमिट करने के दौरान हो, चाहे वो प्रैक्टिकल्स के दौरान हो, चाहे वो एग्जामिनेशंस के दौरान हो। लेकिन एक जो जरूरी फैक्टर होता है जिसके बारे में हम लोग बहुत देर से समझने लगते हैं वो होते हैं मनी मैटर्स। मनी मैटर्स को लेकर आप जितना ज्यादा सचेत रहें, जितना ज्यादा सावधान रहें, उतना आपके लिए और आपके मनी मैटर्स के लिए और आपके पैसों के लिए काफी ज्यादा अच्छा होता है। इसीलिए आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे पांच ऐसे कॉमन मिस्टेक्स जो कॉलेज स्टूडेंट्स करते हैं जिस वजह से उनके काफी सारे पैसे खर्च होते हैं। तो एक एक करके इसके बारे में समझते हैं। सबसे पहली गलती जो कॉलेज स्टूडेंट्स करते हैं वो ये है कि उन लोग काफी एक्सपेंसिव रूम या डॉर्म में रहते हैं, स्पेशली उनके जो रूम रेंट वगैरह होते हैं वो काफी ज्यादा हो जाते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग के दोस्त जहां पर रहते हैं हम लोग को लगता है हम लोग उनके आसपास ही रहें ताकि हम लोग का मनोरंजन होते रहें। इसके अलावा हम लोग ऑप्शन होता है पीजी में रहने का या फिर हॉस्टल में रहने का, लेकिन हम लोग को लगता है कि नहीं यार, हम लोग अपना फ्लैट लेके रहेंगे, अपना रूम लेके रहेंगे, इंडिपेंडेंस से रहेंगे, आजादी से रहेंगे। कई बार ये आजादी काफी महंगी साबित हो सकती है, क्योंकि अगर आप पीजी में रहेंगे, अगर आप किसी मतलब किसी हॉस्टल में रहेंगे तो आपके खाने पीने का, आपके मतलब ट्रैवल वगैरह के बहुत सारे एक्सपेंसेस कम हो जाते हैं, क्योंकि आपका जो पीजी होता है, हॉस्टल होता है, वो कॉलेज के पास ही होता है। लेकिन अगर आप एक अच्छे से फ्लैट में रह रहे हैं, अपने दोस्तों के साथ रह रहे हैं, तो हो सकता है कि आपके कॉलेज से दूर हो। ऐसे में आपको ना सिर्फ ज्यादा रेंट पे करना पड़ेगा बल्कि आपके खाने पीने के भी ऊपर आपको ज्यादा खर्च करना पड़ेगा और आपको ट्रैवल करने के लिए भी यहाँ पर बैक एंड फोर्थ जो ट्रांसपोर्टेशन होती है उसमें भी आपका एडिशनल खर्चा होगा। तो इसलिए कोशिश करें कि आप लोग कम से कम खर्च करें अपने रूम रेंट पर। अगली जो चीज स्टूडेंट्स गलतियां करते हैं वो होता है उनके बजट को लेकर। बजटिंग नहीं करते हैं स्टूडेंट्स। हम लोग को जैसे ही हमारे पैसे आते हैं महीने के, जो भी मान लीजिए आपके फैमिली से दूर अगर आप रहते हैं तो आपको हर महीने आपके पेरेंट्स थोड़े बहुत पैसे भेजते होंगे अपने खर्चों के लिए। तो जैसे ही पैसे आते हैं वैसे हम लोग ज्यादा ज्यादा पैसे खर्च करने लगते हैं अन्य चीजों को लेकर जो जरूरी नहीं है। जैसे हम लोग के पैसे आ गए तो हम लोग मान लेते हैं कि चलो यार थोड़ा ट्रिप पे चलते हैं, कहीं घूमने जाते हैं, कहीं एक्सपेंसिव जगह खाना खाते हैं, कहीं मूवी देखने थिएटर जाते हैं। लेकिन बहुत सारी चीजें आप यहाँ पर मतलब कॉस्ट कटिंग कर सकते हैं। आप किसी एक्सपेंसिव जगह पर जाने के बजाय आप लोग आपस में किसी छोटी सी आसपास की जगह में घूमने जा सकते हैं। आप लोग मूवी थिएटर में देखने की जगह लैपटॉप पे डाउनलोड करके भी देख सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स ये करते हैं और ये काफी हद तक पॉसिबल है करना। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी अन्य चीजें होती हैं जहां पर आप कॉस्ट कटिंग कर सकते हैं, बजटिंग नहीं करते हैं। जैसे पैसे आते हैं हम लोग को लगता है कि जल्दी से जल्दी पैसे खर्च कर दो, और जब पैसे खत्म होने लगते हैं तो हम लोग इधर उधर से पैसे मांगने लगते हैं, उधारी उधारी में जीते हैं, जो कि अच्छा नहीं होता है। इसीलिए कोशिश करें कि आप जितना हो सके बजटिंग करें ताकि आपको किसी भी तरह की समस्या ना हो आगे जाके अपने महीने के खर्चों में। तीसरी जो इंपॉर्टेंट गलतियां कॉलेज स्टूडेंट्स करते हैं वो होता है कि उन लोग अपनी बुक्स को बेचते नहीं है। सेमेस्टर खत्म होने के बाद अगर आपके बैकलॉग वगैरह नहीं है तो आपके बुक्स वो किसी काम के होते नहीं है। आइडियली अगर आपके बुक्स वो कुछ ऐसे हैं जो कि जनरल सब्जेक्ट है, जो कि आपको लग रहा है कि हाँ मुझे आगे जाके अगर मैं मास्टर्स भी करूंगा या जॉब भी करूंगा तो मुझे इसके बारे में डेटा इन्फॉर्मेशन आराम से नेट पर मिल जाएगा, तो ऐसी बुक्स को साथ में रखना काफी ज्यादा आपके लिए एक्सपेंसिव हो सकता है। ऐसे में आप ये कर सकते हैं कि अपना सेमेस्टर कंप्लीट होने के बाद आप उस बुक्स को या तो किसी बुक स्टोर में जाके बेच सकते हैं या फिर अपने कॉलेज के किसी जूनियर स्टूडेंट्स को दे सकते हैं, ताकि उस स्टूडेंट का भी भला हो जाए और थोड़ा सा आपका भी भला हो जाए, आपको भी थोड़े बहुत पैसे मिल जाए।
इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जहां पर हम लोग बजटिंग को लेकर, बुक्स की बजटिंग को लेकर हम लोग ज्यादा सावधान या सतर्क नहीं होते हैं। बहुत बार हम लोग नई फर्स्ट हैंड बुक्स खरीदते हैं, जबकि सेकंड हैंड बुक्स हम लोग खुद भी खरीदेंगे तो हम लोग वहां भी थोड़े बहुत पैसे बचा सकते हैं। तो ये थोड़ी सी जो बातें होती हैं इसका आप ध्यान रखेंगे तो आप काफी हद तक सारे पैसे बचा पाएंगे। चौथी जो चीज स्टूडेंट्स गलत करते हैं वो होता है कि do not discuss their money problems with seniors. Basically अगर आपके घर में आपकी फैमिली है या फिर आपके पेरेंट्स हो गए या फिर आपके बड़े भाई बहन हो गए या फिर आपके कॉलेज में जो टीचर्स या फिर जो सीनियर्स जिनसे आपकी अच्छी अच्छी खासी बातचीत होती है, आप उनसे बात करें, आप उनसे बताएं कि हाँ मेरे को थोड़ा से पैसे वैसे की प्रॉब्लम हो रही है। तो यहाँ पर बेसिकली होता है कि उन लोग आपको थोड़ा एक्सपर्ट ओपिनियन देंगे, आपको थोड़ा एडवाइस करेंगे, हाँ आपको आ, मतलब बताएंगे कि हाँ कैसे आप अपने पैसे बचा सकते हैं। आपकी फैमिली के साथ ही अगर आप शेयर करेंगे तो आपकी फैमिली भी आपको हेल्प करेगी। लेकिन ऐसा बहुत, बहुत कम होता है कि हम लोग बताते नहीं है। बेसिकली हमको लगता है कि यार पेरेंट्स को बता देंगे तो उन लोग को बुरा लग जाएगा, गुस्सा हो जाएंगे। इस चक्कर में हम लोग कई बार कुछ ऐसे चीजें करने लग जाते हैं जो कि अच्छे नहीं होते हैं, जो कि मतलब हो सकता है हम, हम गलत कदम पर चढ़ने लग जाएं। तो इसीलिए कोशिश करें कि आप जितने भी मनी मैटर्स हैं या किसी भी तरह के प्रॉब्लम्स होते हैं जो कॉलेज लाइफ में, हम, हम लोग को उसको डिस्कस करना चाहिए किसी सीनियर के साथ, किसी अच्छे दोस्त के साथ या फिर अपने पेरेंट्स के साथ। और पांचवी और सबसे जरूरी चीज जो स्टूडेंट्स नहीं करते हैं वो होता है कि उन लोग पार्ट टाइम वर्क नहीं करते हैं। पार्ट टाइम वर्क करने से बहुत सारे फायदे होते हैं, ना सिर्फ आपको एक्सपीरियंस होता है बल्कि आपको आटे दाल का भाव समझ में आता है और आपके फील्ड के तरफ ही अगर आप किसी भी तरह का पार्ट टाइम वर्क कर रहे हैं, मान लीजिए आप एक मार्केटिंग स्टूडेंट हैं तो अगर आप किसी मार्केटिंग जॉब में हैं, मान लीजिए आप किसी पार्ट टाइम, बहुत सारे आज माध्यम आ गए हैं, आप इवेंट्स में काम कर सकते हैं जहां पर आपको महीने भर काम करने की जरूरत नहीं, आप पर डे का, पर वीक के हिसाब से, पर वीकेंड के हिसाब से आपको इवेंट्स मिलते हैं जिसके हिसाब से आपको पैसे मिल सकते हैं। इसके अलावा आपका नेटवर्क मजबूत होता है अगर आप पार्ट टाइम जॉब करने जाते हैं, आपको पैसों का मतलब सही से मैनेजमेंट समझ में आता है। तो इसीलिए बहुत जरूरी होता है कि आप मनी मैटर्स को समझने के लिए आपको पार्ट टाइम जॉब करना चाहिए, आपको इंटर्नशिप्स करना चाहिए, ताकि आप अपने पैसे को समझने के इस पूरे व्यक्तिगत जो मानसिकता होती है उसके बारे में आप ज्यादा और ज्यादा रुझान रखें और ज्यादा आप कारगर और कामयाब साबित हों। तो ये तो था आज का वीडियो। मुझे उम्मीद है आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आ गया तो इस वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे आने वाले किसी भी अपडेट को मिस ना करें। और अगर आप Personal Finance के बारे में और बेहतर सीखना चाहते हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं Financial Freedom App, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मेरा नाम है Fayaz, आप देख रहे हैं IndianMoney dot com.